Hello guys, welcome to news update. Please channel subscribe कर लेना। जब एक यूज़र ने Sona mahapatra को उन्हीं की मेडिसिन का टेस्ट कराया तो सच में मैडम को बहुत ही मिर्ची लग गई, मतलब उन्हें बहुत बुरा लगा। मिर्ची क्यों कह रहे हैं? एक्चुअली आप सभी जानते हैं Sona mahapatra कई दिन से लगातार shehnaaz को टारगेट करते हुए कई ट्वीट्स कर रही थी। बात हुई थी शुरू आ, जो साजिद खान को लेकर उन्होंने ट्वीट किया था, बल्कि जो shehnaaz को प्रेस किया जा रहा था मीडिया के द्वारा अजान वाली बात के लिए, बात तो वहाँ से शुरू हुई थी। तो Sona mahapatra ने ट्वीट किया था कि जिस तरह से मीडिया प्रेस कर रहा है इन्हें, इन्होंने उस टाइम आवाज़ क्यों नहीं उठाई जब इन्होंने साजिद खान को सपोर्ट किया था, जिन पर इतने सारी लड़कियों ने आरोप लगाए हैं, सिस्टरहुड का साथ देना चाहिए था उन्हें, मतलब बहनचारा दिखाना चाहिए था, जैसे भाईचारा कहते हैं। उसके बाद काफ़ी सारे फैंस ने अपना पक्ष रखा, उन्हें ट्रोल भी किया, तो उन्होंने उन पर भी काफ़ी रिप्लाई किए और उसके बाद उन्होंने और भी कई ट्वीट्स किए, कहने लगी कि जो shehnaaz हैं, मतलब वहाँ उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन बात कई दिनों से वही चल रही थी, तो उन्होंने कहा वो जानती हैं ऐसी औरतों को जो शॉर्टकट तरीके से पैसा कमाती हैं, इसके अलावा उनमें कोई टैलेंट नहीं होता है, और भी काफ़ी सारी चीज़ें कही उन्होंने कि पेड ट्रोलर्स का यूज़ कर रही हैं shehnaaz gill उन्हें ट्रोल कराने के लिए, तो ये सब बातें हुई। ऐसे में अब कई दिन बाद एक यूज़र हैं, आप देख सकते हैं, इनका नाम है अर्श, ओके। इन्होंने Sona mahapatra को टैग करते हुए कहा, in her latest tweet gave an APT, मतलब ये लोग शॉर्ट फॉर्म्स का यूज़ करते हैं मोस्टली जो यूज़र्स हैं ट्विटर पर, intro of herself without Ram Sampath और his contact, she has done nothing good in her career and later married to this to that successful man. Now she is sucking up to fame of a newbie as she is frustrated from her irrelevance. पहले ही आपको बता देती हूँ कि ये shehnaaz के फ़ैन नहीं हैं। अगर वो उनके फ़ैन होते और वो ट्रोल कर रहे होते या कुछ कह रहे होते तो ही हो जाता है कि भाई फैंस कह रहे हैं। ये एक रैंडमली यूज़र हैं जिन्होंने अपनी राय रखी है और एक तरह से पोल खोल दी है। वो कह रही हैं कि उनका कैरियर कुछ भी नहीं है राम संपथा की हेल्प के बिना, और उसी के बाद उन्होंने उस सक्सेसफुल आदमी से शादी कर ली और वो अब फेम के लिए एक जो न्यू कमर हैं इंडस्ट्री में फ्रस्ट्रेटेड होकर उनका यूज़ कर रही हैं। मतलब जब वो बॉलीवुड में या इंडस्ट्री में बिल्कुल नहीं दिखाई दे रही हैं तो दिखने के लिए न्यू कमर का यूज़ कर रही हैं। वो बात कर रही हैं यहाँ पे shehnaaz की।
और उन्होंने साथ में जो ट्वीट्स ऐड करे उनमें बताया कि किस तरह से उन्होंने काफ़ी कुछ किया है मतलब कई प्रोजेक्ट एक ही इंसान के साथ किए हैं। इस पर मैम जो है वो थोड़ा बौखला गई। उन्होंने फिर ट्वीट किया, dear minions of toxic patriarchy you would never feel this way for two man who work together in the music industry as equal partner Salim Sulaiman, Vishal Shekhar. तो उन्होंने काफ़ी लोगों के नाम बताए कि जो दो म्यूज़िक पार्टनर्स है साथ में काम करते हैं, मैं और राम भी इसी तरह हैं। फिर उन्होंने कुछ एक इंस्टाग्राम रील है वो भी साथ में अटैच की, जिसमें वो कह रही हैं कि राम और वो इक्वली काम करते हैं, वो किसी पर डिपेंडेंट नहीं है, वो इंडिपेंडेंट हैं, अपनी जो शॉपिंग है वो खुद करती हैं, अपने हस्बैंड से पैसे नहीं लेती हैं, ये सब चीज़ें वो बता रही थी। तो वो कहना चाहती थी कि भाई वो जो कर रही हैं और राम के साथ उन्होंने जो प्रोजेक्ट किए हैं वो उसमें दोनों इक्वली काम करते हैं, ऐसा नहीं है उन्हें खैरात में मिल गए हैं वो प्रोजेक्ट्स। लेकिन ये जो यूज़र हैं इन्होंने फिर से ट्वीट किया, lady those are your own words, so you are the big old minion of toxic patriarchy here and that reel urge stop promoting yourself through us. Also let me ask you, how is the taste of your own medicine? मतलब वो औरों को अब तक कह रही थी कि लोगों का यूज़ करती हैं लड़कियां आगे बढ़ने के लिए, शॉर्टकट तरीके से पैसा कमाती हैं, और जब उन्हीं पे उंगली उठाई गई कि किस तरह से उन्होंने एक ही इंसान के साथ कई प्रोजेक्ट्स किए हैं, फिर बाद में उन्हीं से शादी कर ली सक्सेसफुल इंसान के साथ, तो उस चीज़ पर उन्हें बुरा लगा, उन्हें एक रील भी अटैच कर दी और बाकी अपनी सफाई में काफ़ी कुछ कहा। और यहाँ पर बहुत सारे यूज़र कहें, फैंस कहें, और जो इन यूज़र जो ये अर्श हैं इनका साथ देते नज़र आ रहे हैं। एक्चुअली ये किसी की फ़ैन नहीं लगती, हालांकि इन्होंने पिक लगाई हुई है एक पंजाबी स्टार हैं उनकी, लेकिन ये जैसे इनका आप अकाउंट चेक करेंगे तो ये काफ़ी सारे लोगों के लिए ट्वीट करती हैं या जो पसंद आता है लाइक वगैरह करती हैं। अब आप लोगों की क्या है राय, कमेंट करके बताना इस बारे में कि सच में Sona mahapatra को अपनी ही मेडिसिन का टेस्ट चखना पड़ा और वो उन्हें कड़वा लगा। तो कमेंट करिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। Thank you guys.